नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news MDN पर। दोस्तों बात करने वाले हैं GTL infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस, अभी के टाइम GTL Infra में अगर देखा जाए तो दोस्तों गिरावट जो थी वो थमती हुई नजर आई है। तो फिलहाल अभी के टाइम कमेंट से देखने को मिल रहे हैं कि अब मंडे सेशन को लेकर क्या अपडेट रहने वाली है, साथ ही साथ टेक्निकली और फंडामेंटली जो डेटा है वो किस प्रकार का नज़र आ रहा है तो वो भी जानने वाले हैं। साथ ही साथ दोस्तों अभी के टाइम मिड टर्म पे और दोस्तों अभी के टाइम क्वार्टर फोर पहले दोस्तों कितनी जंप हम लोगों को नज़र आ सकती है तो वो भी जानने वाले हैं। और एक अच्छी स्टॉक की पहचान के लिए कंपनी में क्या क्या नेगेटिविटी है और क्या क्या पॉजिटिविटी। तो सबसे पहले प्राइस के रूप में अगर हम बात करें तो एक रुपये पैंसठ पैसे पर लगातार पिछले दो सेशन से क्लोजिंग देखने को नजर आ रही है। अब दोस्तों कंपनी का जो मुख्य व्यवसाय है वो यहाँ पे बिजनेस प्रोवाइडिंग शेयर दोस्तों पैसिव जो है टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर से रहने वाला है। पर अभी के टाइम कंपनी में दोस्तों पिछले टाइम से लगातार अगर देखी जाए तो दोस्तों कंपनी की जो गिरावट नजर आ रही थी तो उस पर तो दोस्तों जो गिरावट है वो थमती हुई नजर आई है। फिलहाल आंकड़ों में दोस्तों एक अच्छा बदलाव देखने को नजर आया, क्योंकि लगातार दोस्तों दो रुपये पैंसठ पैसे तक दोस्तों इस स्टॉक में जंप आने के बाद जो गिरावट है वो एक रुपये पैंसठ पैसे तक वापस नजर आई। पर अभी के टाइम दोस्तों जो मार्केट जो क्रेश हुआ है वो मार्च की वजह से देखने को नजर आया। पर अभी के टाइम दोस्तों जो लगातार आंकड़ों में सुधार देखने को नजर आया है तो सबसे पहले दोस्तों एक अच्छी स्टॉक की पहचान क्या होती है उन चीज़ों पर सबसे पहले गौर करने वाले हैं। तो सबसे पहले एक अच्छे स्टॉक की पहचान के लिए दोस्तों कंपनी की सेल्स की ग्रोथ और प्रॉफिट की ग्रोथ देखने इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि वर्तमान में कंपनी की सेल की ग्रोथ किस प्रकार की हो रही है, प्रॉफिट की ग्रोथ किस प्रकार की नजर आ रही है। तो प्रॉफिट की ग्रोथ उनचास पॉइंट दो प्रतिशत की देखने को मिल रही है, एक अच्छी ग्रोथ देखने को नजर आ रही है। प्रॉफिट के बाद अगला जो निकल के आता है सेल्स की ग्रोथ। सेल्स की ग्रोथ दोस्तों बढ़ती हुई होनी चाहिए, पर अभी के टाइम दोस्तों सेल्स की ग्रोथ अगर देखी जाए तो वो नेगेटिव नॉर्मल गिरावट पर रहने वाली है। तो ये एक पॉइंट दोस्तों नोट करने लायक रहने वाला। अगला जो निकल के आता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। तो प्रॉफिट मार्जिन दोस्तों काफ़ी हाई होना चाहिए, पर अभी के टाइम कंपनी का साढ़े बत्तीस प्रतिशत का देखने को मिल रहा है, तो नॉर्मल पॉजिटिव देखने को मिल रहा है, टेंशन वाली बात है नहीं। अगला निकल के आता है कि कर्ज। तो दोस्तों कंपनी के ऊपर जो कर्ज है वो या तो किसी भी कंपनी के ऊपर कर्ज या तो कम से कम होना चाहिए या बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो कंपनी के ऊपर सबसे बड़ी समस्या कर्ज की देखने को मिल रही है, तो नेगेटिव पॉइंट सबसे बड़ा कर्ज का देखने को मिलने वाला है। अगला जो निकल के आता है इक्विटी पर रिटर्न। रिटर्न ऑफ इक्विटी में अगर देखा जाए तो कंपनी का जो डेटा है वो अवेलेबल है नहीं, तो इसका मतलब दोस्तों इक्विटी पर जो रिटर्न है वो कंपनी दे नहीं रही है। अगला निकल के आता है दोस्तों प्रमोटर्स की हिस्सेदारी। प्रमोटर्स की हिस्सेदारी लगभग 40 से 50 प्रतिशत मिनिमम रिक्वायरमेंट के तौर पर होनी चाहिए, पर अभी के टाइम प्रमोटर्स की हिस्सेदारी तीन पॉइंट अट्ठाईस प्रतिशत की देखने को मिल रही है। पर हाँ, इसके विपरीत दोस्तों डीआई की होल्डिंग काफ़ी अच्छी रहने वाली है। जो दोस्तों तेज़ी का जो सबसे बड़ा जो रीज़न था वो डीआई की होल्डिंग ही देखने को नजर आया था, जिसमें दोस्तों एलआईसी जैसी बड़ी फाइनेंस जो कंपनियां हैं वो देखने को नजर आई थी, केनरा बैंक देखने को नजर आया था, बैंक ऑफ बड़ौदा देखने को नजर आया था और भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जो बैंकिंग जो बैंक थे वो देखने को नजर आए थे। पर अभी के टाइम अगर बात की जाए अगला जो निकल के आता है कि लगातार दोस्तों <clears throat> ईपीएस रेट में दोस्तों बढ़ोतरी होनी चाहिए, गिरावट पर ना हो। तो अभी के टाइम दोस्तों ईपीएस रेट में दोस्तों लगातार जो गिरावट थी वो देखने को नजर आए। फिर जिस प्रकार लास्ट क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स देखने को नजर आए तो दोस्तों ईपीएस रेट में एक बार फिर से थोड़ी गिरावट नजर आई थी। अब गिरावट कितनी देखने को मिली थी लास्ट क्वार्टर रिजल्ट के अंदर, तो वो हम लोगों को पंद्रह पैसे की दोस्तों ईपीएस रेट पर गिरावट नजर आई थी। तो ये डेटा दोस्तों लास्ट टाइम क्वार्टर रिजल्ट का नजर आया था। फिलहाल आगे बढ़ने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। अब दोस्तों आगे के प्रॉफिट और टारगेट्स की अगर बात की जाए, तेजी की अगर हम बात करें तो दोस्तों हम लोगों को ऑलरेडी पता है कि दोस्तों अब जल्द ही जो है मई के अंदर दोस्तों जो स्पेक्ट्रम नीलामी होने वाली है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अगर GTL Infra को लेकर भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जो है आउटलुक्स देखने को मिल रही है कि कंपनी दोस्तों अडानी की कंपनी की तरफ से दोस्तों जो है ऑक्शन में भाग लेने वाली है। और अगर ऐसा अगर होता है दोस्तों तो उसमें एक बढ़िया प्रॉफिट देखने को फिर मिल सकता है कि कंपनी का जो कर्ज है वो कहीं ना कहीं दोस्तों तेज़ी से कम होता हुआ नजर आ सकता है। और कंपनी का अगर कर्ज अगर टोटल खत्म होता है तो फिर दोस्तों प्रॉफिट ग्रोथ, सेल्स की ग्रोथ भी हम लोगों को एक अच्छी ग्रोथ के तौर पर नजर आएगी। वर्तमान में कंपनी की चौदह सौ उन्नीस करोड़ की वर्तमान सेल नजर आ रही है और प्रॉफिट लॉस के आंकड़ों के अनुसार अभी के टाइम कंपनी की जिस प्रकार सेल्स में गिरावट नजर आई है तो उसमें दोस्तों अभी के टाइम कंपनी का जो लॉस देखने को नजर आता है वो बारह सौ तेईस करोड़ का पर ईयर देखने को नजर आ रहा है। पर हाँ दोस्तों अभी के टाइम ईपीएस रेट में सुधार देखने को नजर आया, लॉस में दोस्तों जो गिरावट है वो देखने को नजर आया, धीरे धीरे जो लॉस है वो कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं आने वाले टाइम में स्पेक्ट्रम नीलामी का जो ऑप्शन है तो उसमें अगर कंपनी का अगर यहाँ पे हिस्सा जो यहाँ पे जो है नीलामी में दोस्तों अगर भाग लेती है तो कहीं ना कहीं दोस्तों कंपनी के अच्छे दिन आ सकते हैं और एक अच्छी दोस्तों कंपनी की नई शुरुआत के साथ एक नई दोस्तों रिटर्न जो है वो हम लोगों को आने वाले टाइम में मिल सकता है। तो कंपनी आगे चलकर हम लोगों को डिविडेंड बोनस भी पे आउट करने का फिर दमखम रख सकती है, क्योंकि अभी के टाइम रिकवरी के तौर पर कंपनी का डेटा नजर आ रहा है। फिलहाल दोस्तों आपकी नज़र में इस स्टॉक की और कोई बेसिक जानकारी हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर से बता देना। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, Analysis करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय Shri Krishna, thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।